नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं इंजीनियरिंग सपोर्ट। दोस्तों, मैं लाइव साइट से ही ये वीडियो बना रहा हूं आप लोगों के लिए, ताकि आप इस वीडियो को देख करके समझ पाएँ कि घर बनवाते वक्त अगर आपका प्लानिंग तीन मंजिला घर बनाने का है तो उसके स्टील डिटेल क्या होंगे, मतलब कि उसमें कितना एम एम का रॉड, कितना एम एम का सरिया वगैरह इस्तेमाल करना है। हर एक कन्फ्यूज़न आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं इसके डाया के बारे में बात करूंगा और उसके बाद मैं आपको कुछ और जानकारियां रॉड से जुड़ी हुई देने वाला हूं कि रॉड खरीदते समय आपको किन किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, इस पिलर को बनाने के लिए तीन तरह के रॉड का इस्तेमाल हो रहा है। ये सिक्स लेग पिलर है, मतलब कि टोटल छः छड़ का इस्तेमाल हो रहा है इस पिलर को बनाने में। दोस्तों, जो साइड वाले चार रॉड आप देख रहे हैं और बीच में दो रॉड आपको दिख रहा होगा। साइड वाले रॉड का, जिसे इस रॉड का अगर डाया देखेंगे तो ये 16 एम एम का है, क्योंकि हमें आगे चल करके इसको जो है वो तीन मंजिला घर में तब्दील करना है। दोस्तों, रॉड हमेशा अच्छे कंपनी का ले, जैसे ये टाटा टिस्कॉन का है। और साथ ही साथ प्लेन बार का इस्तेमाल आपको नहीं करना है, रिब वाले बार का आपको इस्तेमाल जो है वो करना है, जिससे कंक्रीट के साथ इसकी पकड़ बहुत ही अच्छी होती है। तो ये बीच वाला आप बार देख रहे होंगे, ये 12 एम एम का है। दोस्तों, ये जो हमारा स्टीरअप आप देख पा रहे हैं, ये टाई भी बोलते हैं इसको, रिंग भी बोलते हैं बहुत जगह। तो ये जो रिंग देख रहे हैं, सबसे कॉमन इसका नाम रिंग ही है। तो ये रिंग जो है वो 8 एम एम का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, एक रिंग से दूसरे रिंग की दूरी कम से कम 6 से 8 इंच के बीच में ही रखना होगा। दोस्तों, ये एक साइड से देखेंगे तो आपको तीन बार दिखेगा और बीच में एक आपको बार दिखेगा। दोस्तों, इनका डिस्टेंस जो है वो अलग नहीं है। ये जो आप तीनों एक लाइन में रॉड देख रहे हैं और बीच वाला ये रॉड है, ये दोनों को बराबर दूरी पे बांटना चाहिए। इससे आपका होगा ये कि आपके घर का लोड डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ही अच्छे तरीके से होगा और आपका जो स्ट्रक्चर रहेगा, आपका जो घर रहेगा, वो काफ़ी दिनों तक टिक पाएगा। दोस्तों, ये छोटी-छोटी गलतियां अगर आप ठेकेदार पे, अगर आप मिस्त्री पे छोड़ देंगे तो ये जो है वो नहीं चलने वाला है। आपको भी क्रॉस चेक करने के लिए आपको अपने साइट पे विजिट करना ही होगा। चूँकि आपको जो है वो जानकारी है तो आप विजिट करिए, आप देखिए कि किस तरह से काम हो रहा है। जैसे कि मैंने इस वीडियो में बता दिया आपको रॉड डिटेल, जो हमारा टाई का जो डाया है वो 8 एम एम का रखा गया है, दूरी किस तरह से रखना है ये भी मैंने आपको बता दिया है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि अगर आपका रॉड जंग लगा हुआ है तो दो तरह के जो है वो उसमें प्रॉब्लम आती है। एक तो है कि आपका रस्ट लगेगा, रस्ट को अगर आप हाथ से घींचते हैं तो आपको थोड़ा सा डस्टी पार्ट बाहर आएगा, लेकिन जब उसको आप यूज कर सकते हैं। लेकिन आपका अगर रॉड में कोरिजन लग गया, मतलब कि उसका परत उखड़ने लगा, तो उस रॉड को किसी भी कंडीशन में इस्तेमाल नहीं करना है। धन्यवाद।